तो आप सबी लोग वीजय सत्यपोती को तो जो जानते हो वाई साउत का बहुती फेमस एक्टर है जिसने हम लोग को बहुत अच्छे अच्छे मोवीज और वेवसीज पहले दे चुके तो ऐसा ही कुछ दिन पहले सुना ही दे रहा था कि पुस्पा के पाट्टू में वीजय सत्यपोती रहेंगे पर हाँ ए सच है कि विजय सेदवती पुस्पा के पार्ट्टू में रहेंगे। आप लोग को ऐसा ही नहीं बो रहा हूँ, आप ए ओफिसियल स्टेडमेंट देख सकते हूँ, इसमें साफ साफ लिखा है कि विजय सत्वथी पुस्पा के पार्ट्टू में रहेंगे, अब कोई भी यूट्यूबर इसके बारे में अगर बात करे तो बहुत इसको बोल देना, क्योंकि उसमें अल्लु अर्जुन भी है, रस्मी का मंदना भी है और विजय सत्वथी भी है, मैं सोच रहे हो कितना खतरनाक लेवल का मुवी होने वाला है, और मैं दावे के साथ ए बात बोल सकता हूँ, कि साउथ इंडियन फ्लीम इंडस्टी में ऐसा कोई विलन नहीं है जो विजय सत्वथी को टक कर दे सके, आप लोग एकुछ पहले का मुवी याद करो, विक्रम, विजय सत्वथी उसमें जो एक्टिंग किया थे, और खतरनाक लेवल का एक्टिंग था, उसके बाद मास्टर, और कुछ दिन पहले रिलीस हुआ फर्जी ओव सिरी में, वैं क् मिले तो देख लेना, आप बिजय सत्वथी का फैन हो जाओगे, आप लोग तो सोशाल मीडिया पर ज्यादा एक्टिव रहते हो, तो आप लोग को तो एज़ीज पता ही होगा, कि पुछ पाटू का क्रेज कितना जादा है, और अल्लो अर्जुन का फैन फोलोईं कितना जा और मैं जब कभी कबर पुछ पाटू के रिलीज डेट के बारे में यूट्यूब में सर्च करता हूँ, तब बहुत सारी यूट्यूबर्स बताते हैं कि इस साल डिसम्बर में रिलीज होगा, इस साल नमेंबर में रिलीज होगा, पर मैं आप लोग को बता दूँ कि पुछ पूसपाटू इस साल हम लोग को नहीं देखने को मिलेगा मेरे ही साफ से यह 2024 के मे या जून को देखने को मिल सकता है आपको अगर पूसपाटू के बारे में बहुत कुछ जानना है तो यह वीडियो मेरे आप देख सकते हो इसमें मैंने बताया है कि दो सुटिंग वीडियो वो भी मैंने दिखाया है और कुस्पा के रिलीज डेट कौन को रहेंगे सब कुछ के बारे में उस वीडियो में बात किया है तो वीडियो आपने अगर अभी तक नहीं देखा है तो जूर से जाके देख लेना और पास में जो बेल आइकन है उसको अल पे सेट कर लेना क्योंकि इस सब्सक्राइब आपको ऐसाई वीडियो रेगूलर देखने को मिलता है जो बहुत यादा इंट्रेस्टिंग होता है तो कर लेना फ्रीम ही तो है तो चलो ये वीडियो के लिए बाई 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 मैं आप जो शेंदाउन नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अच्छे से रहना खुच रहना